आप सबी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से केजे क्लासिस के यूटूब चैनल पर और आज आपके लिए खुशकबरी है खुशकबरी क्या है आप सब लोग मेरे से एक डिमांड दरा करते थे कि सर जीएश्टी पढ़ने के लिए कोई बुक बता दो कौन सी बुक फोलो क करें कौन सी किताब पढ़ें मैंने आज तक आपको कोई किताब नहीं बताई कि यह किताब आप पढ़ाई करो लेकिन आज मैं आपको एक किताब बताने वाला हूँ अगर आप उसे यूज करते हैं तो आपकी जीएश्टी की रहा बहुत आसान हो जाएगी और उसके में और किताब के बारे में सर बताएंगे इसकी खासियत क्या है हमारे यूजर इस किताब को क्यो ले इस किताब को लेने से उन्हें क्या फायदा होगा यह किताब उन्हें कैसे मिलेगी और इस किताब को पढ़कर उनका क्या भला होगा प्लीज सर थैंक्यू कपिल जी मुझ और इस बुक में जो केटेग्रिजेशन की गई है जैसा आप GST लो को पड़ते हैं तो GST लो में सेक्शन्स चैप्टर में दिवाइडिड हैं तो वैसे ही इस बुक में उतने ही चैप्टर से अगर आपको सेक्शन 54 पे सर्च करना है तो अब चैप्टर के रिफर्ण्स के चैप्टर میں जाएंगे और हर्चैप्टर में 9 पार्ट हैं सबसे पहले है तिनोप्सिन को सबसे पहले है साइनॉप्सिस कि anyways टिकी किसी पे आपको जजमेंट्स मिलेंगी इसंगे Second is CGST's notifications, Circulars, Orders, Removal of Difficulty orders, Then CGST's Act's language, Rules's language. So we have made many categories of sections and each chapter has similar categories. This means that in any chapter, in any chapter, in any chapter. Same line is made in each chapter. The most good thing in this book is that you have a category of issues-wise judgment. Suppose that your refund is rejected because FIRC is not available within time. Okay. So, is there any decision that FIRC is late available and refund procedural issues because of this category? You will get a category. Meaning, you understand this. If you have any issue and what judgment has come, Now, we say that section 16 has 50 judgments. Okay. But how much for section 16 is for section 16? How much for section 16 is for section 16? How much for section 16 is for section 16? What judgment for rule 36 is for section 16? Yes. You have have been doing all category of issues. All category of issues. And in this book, you will find high court-wise decisions. Okay. And if there are contradicting views in any high court then that will be highlighted in it. Okay. And if there is a settled view in Supreme Court then that will be mentioned in it. So it means that, it is a combination of legislative, executive and judicial system. कि जो लो बनाया गया है, अच्ट वो इसमें है. जो रूल्स, नोटिफिकेशन इस्टिजीं किये गये है, एक्जीटिव ग़र्मेंट वो इसमें है. जो जुडिशल ने अपना स्टैंड लिया है, वाइव वरियस जज़्शमंट्स वो इसमें है. है और एक और पॉइंट है कि इसमें सर्विसीज के एचसन वाइज चेप्टर बने हुए है ठीक है कि अगर आपको 9954 वर्क्स कॉंट्रेक्ट अगर आपको 9963 फूर और बेवरेजिस इनका लो पढ़ना है तो उस पर्टिकुलर चेप्टर में आप जाके उस लो को स्टडी कर स क्योंकि ये किताब ना मैंने अभी 10 मिनट पढ़ी है तो मुझे इस किताब में काफी अच्छा लगा बाकी मैं इस किताब को पूराओंगा जब भी मुझे जरूरत इसकी पढ़ेगी फिर इसके बाद मैं आपको और रिव्यू दूगा तब तक आप इस किताब को सब्सक्र परचेज करने के दो तरीके हैं या तो आप ओनलाइन वेरियस एकोमर्स वेबसाइट से उस पर आप विजिट करें वो जो भी ओफर्स आपको मिल रहे हैं वहाँ पर आप बाय करें डिरेक्ट आपको डिलीवरी होगी केजे ग्लासिस के सब्सक्राइबर के लिए कोई सब्सक् करके इस बुक का ओटर प्लेस करता है तो उसको हम 40% डिसकाउंट विद डिलीवरी ओके नो डिलीवरी कोस्ट एक्ट्रा मला 40% आपको डिसकाउंट मिलेगा इसका MRP जो भी है लगबाग 3000 के प्रोक्स है तो 40% आपको डिसकाउंट मिल जाएगा और आप यहां पर बुक कर स इसे बिलकुल बिलकुल लेकिन यह जो 2000 पन्नों की किताब है इसे अगर कोई पड़ेगा तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है तो क्या आपने इसके लिए कोई ई-book वगेरा के बारे में कुछ सोचा है इसका e-book भी आ रहा है वो आने वाले 10-1 दिन में अवेलेबल हो जा में पर्चेज कर सकते हैं इसमें e-book में आप PDF में डाउनलोड नहीं कर पाएंगे ओके क्योंकि यह इसे कोपिराइटिट इसकाउंट तो PDF में अवेलेबल नहीं हो पाएगा यू कन जस्ट लोग इन तो यह एक कोपी मैं ले लूं मुझे तो को यह आपी के लिए है यह मेरे अरे मेरे लिए 100% discount बहुत धन्यवाद आपका और आशा करता हूं आप सब लोग इस बुक को जादे से जादा प्यार देंगे कर्सिस गुपता जी की नोलिज आपको पता ही है तो एक बार इस बुक को पढ़िएगा और हमें comment box में review डाली हो गया कि आपको कैसी हमारी बना चाहेंगे बस इसमें यह है कि आप इसे पढ़े अपने feedbacks दे और जो अच्छे suggestions होंगे अच्छे feedback होंगे उसे हम next edition में incorporate भी करेंगे आपकी मेहनत के लिए और आप सब लोग इसे प्यार नहीं से पढ़े करशिश गुपता जी ने बहुत मेहनत से बनाया तो आपको मेरे साब से यह आपकी practice में बहुत ही value addition करेंगे इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक share कीजिए comment box में लिखकर बताईए वीडियो कै कैसी लगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे like and share जरूर कीजिएगा इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद thank you for watching